नमस्कार, मैं आशिकागुप्ता NEWS MOMENT से स्वागत करती हूँ आपका NEWS MOMENT हिंदी में। आज की खबरों की सुर्खियां कुछ इस प्रकार हैं। अमृत भारत स्टेशन यूनियन के अंतर्गत होगा सीतारामपुर जंक्शन का महत्वपूर्ण कायाकल्प। पूजा को लेकर नितोरिया पंचायत समिति और ततोर ग्राम पंचायत के ओर से गुरुवार सुबह दामोदर नदी में छठ पूजा का परिदर्शन। आसाम के अगरतला लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस के आठ डिब्बे पटरी से उतर गए। सीएस ने बंगाल सरकार से कहा, अस्पताल और स्कूल में कोई नागरिक स्वयंसेवक नहीं। अंडाल के सिंघारणनदीमेंदेबासिसदत्ता बुबाई नदीपारकरनेकेदौराननदीमेंसमागये। सलमानखान को मिली जान से मारने की धमकी। समाचार का यह भाग प्रायोजित है R I C I S Raniganj द्वारा।
सीनियर रिपोर्टर संतराज प्रसाद के लॉरेंस बिश्नोई गिरोह के एक कथित सदस्य ने मुंबई ट्रैफिक पुलिस को धमकी भरा संदेश भेजा है, जिसमें गैंगस्टर के साथ लंबे समय से चले आ रहे झगड़े को निपटाने के लिए अभिनेता सलमानखान से पाँच करोड़ रुपए की मांग की गई है। संदेश में चेतावनी दी गई है कि अगर सलमान भुगतान करने में विफल रहे तो उनका हश्र महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री बाबा सिद्दीकी से भी बदतर होगा, जिनकी हाल ही में गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। पिछले कुछ महीनों में सलमान को बिश्नोई गिरोह से बार बार धमकियों का सामना करना पड़ा है। बाबा सिद्दीकी की हत्या 14 अप्रैल को दो शूटरों द्वारा अभिनेता के बांद्रा स्थित आवास के बाहर पाँच राउंड फायरिंग करने के कुछ महीने बाद हुई है। संघर्ष के केंद्र में उन्नीस सौ अट्ठानवे में कथित तौर पर सलमान द्वारा दो काले हिरणों का शिकार और हत्या है। हालाँकि मामला अदालत में है। काले हिरण को पवित्र मानने वाले समुदाय से आने वाले लॉरेंस बिश्नोई ने अभिनेता से बदला लेने की शपथ ली है। जेल में बंद होने के बावजूद बिश्नोई कथित तौर पर अपने विशाल नेटवर्क के माध्यम से पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला सहित कई हाई प्रोफाइल लोगों की हत्याओं को अंजाम देने में कामयाब रहा है। घटनाक्रम के बीच सलमानखान को वाई प्लस सुरक्षा दी गई है और गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर भारी पुलिस तैनाती की गई है। मुंबई पुलिस ने चेहरे की पहचान तकनीक से लैस आइश्म उच्च रिजोल्यूशन वाले सीसीटीवी कैमरे भी लगाए हैं।
ब्रेक के बाद बने रहे हमारे साथ।
मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। तो कहाँ है मछलियाँ और कहाँ रखा जाए पानी? तो एक्वेरियम ही में छुपी है ये सारी कहानी। आसनसोल ग्रीन एक्वेरियम, जहाँ आपको मिलेंगी हर तरह की मछलियाँ और बेहतरीन एक्वेरियम। आपको आसनसोल ग्रीन एक्वेरियम में मिल जाएंगी हर तरह के एक्वेरियम इक्विपमेंट जैसे फिल्टर स्टोन और फिशेस की हर वैरायटी। एक ही नाम, आसनसोल ग्रीन एक्वेरियम, बीएनआर मोड़, opposite Rabindra Bhavan, shop number 22। For contact call on nine six zero nine double seven three zero four zero.
Amrit Bharat station union के अंतर्गत होगा सीतारामपुर जंक्शन का महत्वपूर्ण कायाकल्प।
समाचार का यह भाग प्रायोजित है T V S P S J द्वारा।
SitarampurJunction अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत अपने चल रहे पुनर्विकास परियोजना में तेजी से प्रगति और परिवर्तन देख रहा है, जिसका उद्देश्य यात्री सुविधाओं और सेवाओं को बढ़ाना है। स्टेशन पर आधुनिकीकरण का काम पहले ही बानवे परसेंट पूरा हो चुका है, जबकि शेष कार्य तेजी से किए जा रहे हैं। पूर्व रेलवे के आसनसोल मंडल में स्थित सीतारामपुर जंक्शन मुगलसराय पटना रूट के माध्यम से हावड़ा दिल्ली मुख्य लाइन और गया के माध्यम से ग्रैंड कॉर्ड रूट सहित प्रमुख रूटों को जोड़ने वाले एक महत्वपूर्ण रेलवे हब के रूप में कार्य करता है। स्टेशन की रणनीतिक स्थिति और कनेक्टिविटी दैनिक यात्रियों एवं लंबी दूरी के यात्रियों दोनों के लिए समान रूप से इसके महत्व को रेखांकित करती है। सीतारामपुर जंक्शन के आधुनिकीकरण परियोजना से यात्रियों के लिए नई व बेहतर सुविधाएं मिलेंगी और स्टेशन की समग्र कार्यक्षमता और सौंदर्य में वृद्धि होगी। मुख्य सुधारों में सर्कुलेटिंग एरिया के भीतर यातायात सर्कुलेशन में वृद्धि शामिल है, जिससे यात्रियों को स्टेशन के विभिन्न हिस्सों तक सुगम पहुंच प्रदान की जा सकेगी। पूरे सर्कुलेटिंग एरिया का सौंदर्यीकरण किया जाएगा, जिससे स्वागतमय वातावरण बनेगा।
स्टेशन के अग्रभाग और उन्नत करने को लेकर महत्वपूर्ण उन्नयन की योजना बनाई गई है, जिसमें आधुनिक प्रकाश व्यवस्था की संस्थापना की जाएगी, जो एक जीवंत और प्रकाश से परिपूर्ण स्टेशन सुनिश्चित करेगी। आंतरिक सुधार भी प्राथमिकता है। मौजूदा प्रतीक्षालय, टिकट काउंटर और अन्य सार्वजनिक स्थानों को यात्रियों के लिए अधिक आराम और सुविधा प्रदान करने के लिए नया रूप दिया जाएगा। बेहतर बैठने की जगह, आधुनिक टिकट काउंटर और दिव्यांगजनों, विकलांग व्यक्तियों के लिए समर्पित क्षेत्र सीतारामपुर जंक्शन पर पहुंच और समावेशिता को और बढ़ाएंगे। इसके अतिरिक्त यात्रियों की सुविधा बढ़ाने के लिए स्टेशन को नए कोच इंडिकेशन बोर्ड और ट्रेन इंडिकेशन बोर्ड से सुसज्जित किया गया है। ये सुधार स्टेशन की समग्र कार्यक्षमता को बढ़ाने के लिए निर्धारित हैं, जिससे यह और अधिक यात्री अनुकूल और देखने में आकर्षक बन जाएगा।
ब्रेक के बाद बने रहे हमारे साथ।
स्कूल ट्यूशन के लिए कहीं और मत ही जाओ,
जॉर्ज एकेडमी जाओ।
क्योंकि जॉर्ज एकेडमी सिर्फ ट्यूशन सेंटर नहीं है, यहाँ पढ़ाई है, पिकनिक है, फन है और एनुअल इवेंट्स भी है।
और हम यहाँ बोर नहीं होते हैं।
साथ साथ हमारे मार्क्स भी इम्प्रूव हो रहे हैं और हमारे सारे स्कूल के टॉपर्स भी यहीं हैं।
इतना ही नहीं, यहाँ संस्कार भी मिलता है।
तो फिर ट्यूशन नहीं, जॉर्ज एकेडमी जाओ।
पूजा को लेकर नितोरिया पंचायत समिति और सतोर ग्राम पंचायत के ओर से गुरुवार सुबह दामोदर नदी में छठ पूजा का परिदर्शन।
यह समाचार प्रायोजित है ब्लेस हॉस्पिटल द्वारा।
नेचुरिया से वर्किंग एडिटर विकास प्रसाद के इस मौके पर नितुरिया पंचायत समिति के अध्यक्ष शांतिभूषण प्रसाद यादव, सालतोड़ ग्राम पंचायत के पूर्व प्रधान सुमित सागर प्रसाद यादव, पंचायत सदस्य केशव हाड़ी, सुमित कुमार शर्मा, दीपक सिंह, विपिन यादव, सुनील कुमार सिंह सहित अन्य उपस्थित थे। आइए सुनते हैं श्री शांतिभूषण प्रसाद यादव क्या कहते हैं।
ब्रेक के बाद बने रहे हमारे साथ।
Priya cosmetic near Minar cake shop GT road Asansol one.
আমাদের শপের নাম আসানসোল প্রিয়া কসমেটিক্স। আমাদের শপ হচ্ছে মিনার কেক শপের ভেতরে। আমাদের শপে সমস্ত রকমের কসমেটিক্স প্রোডাক্ট অ্যাভেলেবল আছে, যেমন Maybelline, colour bar, Sugar, Lakme, Plum, Lotus, এছাড়াও সমস্ত রকম প্রফেশনাল প্রোডাক্ট অ্যাভেলেবল আছে। আর আমাদের দেখুন নাম্বার দেওয়া আছে এখানে, এই নাম্বারে কন্ট্যাক্ট করতে পারেন। আমাদের হোম ডেলিভারি প্রোভাইড করা হয়।
Our contact number nine five six three four zero four two eight eight and eight nine one eight nine four zero eight six eight.
Assam के अगरतला लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस के आठ डिब्बे पटरी से उतर गए।
यह समाचार का भाग प्रायोजित है एएसपी द्वारा।
अगरतला लोकमान्य तिलक टर्मिनस एक्सप्रेस के कम से कम आठ डिब्बे गुरुवार शाम चार बजे असम के डिबालोंग स्टेशन पर पटरी से उतर गए। दुर्घटना शाम करीब चार बजे लुमडिंग डिवीजन के लुमडिंग बार्डरपुर हिल सेक्शन में हुई। किसी के हताहत होने या बड़ी चोट लगने की सूचना नहीं है।
रेलवे अधिकारियों ने कहा कि बचाव और बहाली कार्यों की निगरानी के लिए डिवीजन के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ दुर्घटना राहत ट्रेन और दुर्घटना राहत चिकित्सा ट्रेन पहले ही लुमडिंग से घटनास्थल के लिए रवाना हो चुकी है। घटना के कारण Lumding Badarpur single line section पर ट्रेनों का परिचालन भी निलंबित कर दिया गया है। रेलवे ने लुमडिंग में हेल्पलाइन नंबर भी जारी किए हैं, शून्य तीन छः सात चार दो छः तीन एक दो शून्य, शून्य तीन छः सात चार दो छः तीन एक दो छः। यह घटना 11 अक्टूबर को तमिलनाडु के कावरापेटी में एक स्थिर मालगाड़ी से टकराने के बाद लंबी दूरी की एक्सप्रेस ट्रेन के 12 डिब्बे पटरी से उतरने के एक हफ्ते बाद हुई।
ब्रेक के बाद बने रहे हमारे साथ।
घर की मालकिन को ब्लैकमेल करके 10 महीने तक उनके साथ दुष्कर्म करने वाला आरोपी अब गिरफ्तार।
यह समाचार का भाग प्रायोजित है शाइन एकेडमी द्वारा।
आसनसोल से बीनू श्रीवास्तवा के अनुसार विवाहिता के साथ उसके घर का ही नौकर पिछले दस माह से दुष्कर्म कर रहा था। विवाहिता के नहाने के दौरान उसकी कुछ तस्वीर नौकर ने ले ली थी, जिसे वायरल करने की धमकी देकर वह महिला के साथ लगातार दुष्कर्म करता रहा। इसका खुलासा सोमवार रात 10 बजे को तब हुआ जब विवाहिता खुदकुशी करने गई और ऐन वक्त पर उसके पति ने आकर उसे बचा लिया। कारण पूछने पर पीड़िता ने अपने पति को पूरी कहानी बताई, जिसके बाद आसनसोल नॉर्थ थाने में पीड़िता के पति ने दिलनवाज खान और उसकी मां को आरोपी बनाकर शिकायत दर्ज कराई। शिकायत के आधार पर कांड संख्या पाँच सौ नौ बटा चौबीस में बीएनएस की धारा चौंसठ दो एम तीन सौ इक्यावन दो तीन पाँच के तहत मामला दर्ज हुआ। पुलिस ने आरोपी दिलनवाज को गिरफ्तार किया और गुरुवार को उसे अदालत में पेश किया। आरोपी की जमानत याचिका रद्द हो गई और उसे न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया।
ब्रेक के बाद बने रहे हमारे साथ।
Admissions open now at St. Christopher Mission School, run by Anglo-Indian Society affiliated to CBSE Delhi. Special features are low affordable fee structure, smart class, well-trained teachers, indoor-outdoor games, transport facility, co-curricular activities. Classes from nursery to 12. It's time for your child to explore the creativity. Thank you.
सीएस ने बंगाल सरकार से कहा, अस्पताल और स्कूल में कोई नागरिक स्वयंसेवक नहीं।
समाचार का यह भाग प्रायोजित है एंजल द्वारा।
कोलकाता से इसरार अहमद के सुप्रीम कोर्ट ने 9 अगस्त को कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में एक डॉक्टर के साथ बलात्कार और हत्या में ऐसे ही एक स्वयंसेवक की कथित संलिप्तता के बाद पश्चिम बंगाल सरकार को अस्पतालों, स्कूलों और अन्य संवेदनशील संस्थानों में नागरिक स्वयंसेवकों को तैनात करने से रोक दिया और सवाल उठाया कि क्या ऐसा है। तैनाती असत्यापित व्यक्तियों के लिए राजनीतिक संरक्षण के रूप में कार्य करती है। राज्य से जवाबदेही और पारदर्शिता की मांग करते हुए भारत के मुख्य न्यायाधीश धनंजय वाई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली पीठ ने बंगाल सरकार को नागरिक स्वयंसेवकों को काम पर रखने के लिए कानूनी ढांचे, उनकी योग्यता, उन्हें सौंपे गए संस्थानों और पारिश्रमिक की संरचना का विवरण देते हुए एक हल्फनामा प्रस्तुत करने का निर्देश दिया। हलफनामे में यह सुनिश्चित करने के लिए उठाए गए कदमों का भी उल्लेख किया जाएगा कि ऐसे स्वयंसेवक किसी भी घटना में काम न करें जहां अस्पताल और स्कूल जैसे संवेदनशील प्रतिष्ठान विशेष रूप से असुरक्षित हो सकते हैं। हलफनामे में यह भी बताना होगा कि क्या वे पुलिस स्टेशनों या अपराध की जांच से जुड़े हैं, पीठ ने कहा, जिसमें न्यायमूर्ति जेबी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा भी शामिल थे। अदालत ने इन स्वयंसेवकों के लिए चयन प्रक्रिया पर स्पष्टता की मांग की, विशेष रूप से अस्पतालों, स्कूलों और पुलिस स्टेशनों में तैनाती के संबंध में, जहां उच्च सुरक्षा उपायों की आवश्यकता होती है।
ब्रेक के बाद बने रहे हमारे साथ।
रेखा मैचिंग सभी प्रकार के सभी रंगों के मैचिंग पॉपलिन रूबिया फैंसी दुपट्टे और फैंसी ड्रेस मटेरियल्स के लिए रेखा मैचिंग पधारें। TP market Asansol. Mobile number nine six three five six four zero zero one two.
Uttar Pradesh railway के प्रयागराज स्टेशन पर रिमॉडलिंग क्रिया।
समाचार का यह भाग प्रायोजित है B N M coaching centre द्वारा।
उत्तर मध्य रेलवे के प्रयागराज स्टेशन पर यार्ड रीमॉडलिंग कार्य और इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग कार्य के संबंध में pre non interlocking non interlocking कार्य के कारण निम्नलिखित ट्रेनों का मार्ग निम्नानुसार परिवर्तित किया जाएगा। मार्ग परिवर्तन एक दो तीन आठ एक हावड़ा नई दिल्ली पूर्वा एक्सप्रेस बीस अक्टूबर 2024 को होने वाली यात्रा और बारह हजार तीन सौ बयासी नई दिल्ली हावड़ा पूर्वा एक्सप्रेस अठारह डॉट दस डॉट शून्य दो शून्य दो चार को होने वाली यात्रा को पंत दीनदयाल उपाध्याय वाराणसी प्रयाग प्रयागराज जंक्शन के बजाय पंत दीनदयाल उपाध्याय मिर्जापुर प्रयागराज जंक्शन के रास्ते चलाया जाएगा।
बारह हजार तीन सौ सात हावड़ा जोधपुर एक्सप्रेस 19 अक्टूबर 2024 और 20 अक्टूबर 2024 को होने वाली यात्रा को आगरा फोर्ट टुंडला प्रयागराज पंडित दीन दयाल उपाध्याय के बजाय आगरा कैंट वीरांगना लक्ष्मीबाई झांसी जंक्शन मानिकपुर प्रयागराज छिवकी पंडित दीन दयाल उपाध्याय के रास्ते चलाया जाएगा। उक्त ट्रेन प्रयागराज छिवकी और आगरा कैंट स्टेशन पर पाँच मिनट के लिए रुकेगी। बाईस हजार तीन सौ आठ बीकानेर हावड़ा एक्सप्रेस 19 अक्टूबर 2024 और 20 अक्टूबर 2024 को होने वाली यात्रा को आगरा फोर्ट टुंडला प्रयागराज पंडित दीन दयाल उपाध्याय के बजाय आगरा कैंट वीरांगना लक्ष्मीबाई झांसी जंक्शन मानिकपुर प्रयागराज छिवकी पंडित दीन दयाल उपाध्याय के रास्ते चलाया जाएगा। उक्त ट्रेन प्रयागराज छिवकी और आगरा कैंट स्टेशन पर पाँच मिनट के लिए रुकेगी। बारह हजार नौ सौ सत्तासी सियालदह अजमेर एक्सप्रेस 19 अक्टूबर 2024 और 20 अक्टूबर 2024 को होने वाली यात्रा और बारह हजार नौ सौ अट्ठासी अजमेर सियालदह एक्सप्रेस 19 अक्टूबर 2024 और 20 अक्टूबर 2024 को होने वाली यात्रा को आगरा फोर्ट टुंडला प्रयागराज पंडित दीन दयाल उपाध्याय के बजाय आगरा कैंट वीरांगना लक्ष्मीबाई झांसी जंक्शन मानिकपुर प्रयागराज छिवकी पंडित दीनदयाल उपाध्याय के रास्ते चलाया जाएगा और उक्त ट्रेन प्रयागराज छिवकी और आगरा कैंट स्टेशन पर पाँच मिनट के लिए रुकेगी।
ब्रेक के बाद बने रहे हमारे साथ।
यात्री अब 120 दिन की बुकिंग अवधि के बजाय केवल 60 दिन की पहले ही टिकट बुक करवा सकेंगे।
समाचार का ये भाग प्रायोजित है इनफॉर्मकॉम द्वारा।
अग्रिम आरक्षण की अवधि में ट्रेन के प्रस्थान का दिन शामिल नहीं है। नया नियम कथित तौर पर 1 नवंबर 2024 से लागू होगा और इसका उन यात्रियों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा जिन्होंने पहले ही अपना टिकट बुक कर लिया है। हालाँकि कुछ दिन की एक्सप्रेस ट्रेनों के मामले में नियमों में कोई बदलाव नहीं होगा, जहां वर्तमान में अग्रिम आरक्षण के लिए कम समय सीमा लागू है। विदेशी पर्यटकों के लिए तीन सौ पैंसठ दिन की समयावधि में भी कोई बदलाव नहीं होगा। डॉट रिपोर्ट्स के मुताबिक हर साल करीब 30 से 35 करोड़ यात्री भारतीय ट्रेनों से यात्रा करते हैं।
ब्रेक के बाद बने रहे हमारे साथ।
Like, share and subscribe and forward YouTube channel News Moment. For more details and for advertisement, contact editor 9563 83.
Jharkhand में चुनाव से पहले आजसू को बड़ा झटका।
झारखंड विधानसभा चुनाव से ठीक पहले AJSU, all Jharkhand students union party को बड़ा झटका देते हुए पूर्व मंत्री और आजसू के केंद्रीय उपाध्यक्ष उमाकांत रजक ने पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दे दिया है।
रजक ने पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश महतो को पत्र के माध्यम से अपना इस्तीफा सौंपते हुए अपने कर्तव्यों से मुक्त करने का अनुरोध किया है। डॉट सूत्र बताते हैं कि रजक जल्द ही झारखंड मुक्ति मोर्चा जेएमएम में शामिल हो सकते हैं और जेएमएम के टिकट पर चंदनक्यारी निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ सकते हैं। चंदनक्यारी के पूर्व विधायक और सरकार में मंत्री रजक की नज़र चंदनक्यारी सीट पर थी। आजसू द्वारा सीट सुरक्षित करने के कई प्रयासों के बावजूद यह भाजपा के पास बनी हुई है, क्योंकि मौजूदा विधायक अमर कुमार बाउरी निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। यह देखते हुए कि भाजपा द्वारा यह सीट छोड़ने की संभावना नहीं है, रजक ने आजसू के केंद्रीय उपाध्यक्ष के पद से इस्तीफा दे दिया है। अब उनके आगामी चुनाव लड़ने की उम्मीद है।
अंडाल के सिंगारन नदी में देवाशीष दत्ता बुबई नदी पार करने दौरान नदी में समा गए।
अंडाल से मंथन पासवान के अंडाल थाना अंतर्गत अंडाल के सिंघारण नदी में देर रात 11 बजे देवासिस दत्ता उर्फ बुबाई बचपन नदी पार करने के दौरान नदी में अपने स्कूटी सहित समा गए। घटनास्थल पर मौजूद बबलू तुडू ने कहा कि कल रात 11 बजे देबासिस दत्ता उर्फ बुबाई 40 अपने काम से लौट रहे थे और नदी पार कर अपने घर अंडाल दामोदर कॉलोनी जाना था, लेकिन रात नदी का पानी ज्यादा होने से वो स्कूटी के साथ नदी में समा गए। अभी गोताखोरों की मदद से उनकी खोज जारी है। नदी के पास से उनकी स्कूटी को निकाल लिया गया।
वीडियो के अंतिम में समय है मोमेंट के एसएमएस का। People don't abandon people they love, people abandon people they were using. लोग उन लोगों को नहीं छोड़ते जिनसे वह प्यार करते हैं, लोग उन लोगों को त्याग देते हैं जिनका वह उपयोग कर रहे होते हैं। उम्मीद है आपको आज का हमारा ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।